हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे संसाधन और संसाधन के प्रकार। तो एक एक चीज़ को बड़े ही आराम से समझाऊंगा, देखते चलिए। संसाधन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं रिसोर्सेज। मैंने लिखा है कि मनुष्य के काम में आने वाले सभी वस्तुएं संसाधन कहलाते हैं। जैसे मैं देखिए, सूर्य का प्रकाश, जल, वायु, मिट्टी, घर, गाड़ी, कॉपी, किताब, टॉर्च आदि, ये सभी के सभी क्या है? संसाधन ही है। तो ये चीज़ आप माइंड में सेट कर लीजिए, ओके। तो I hope संसाधन को आप समझ गए होंगे। यानी मनुष्य जिस भी वस्तु को उपयोग करते हैं वो सभी वस्तुएं क्या है? संसाधन ही है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं संसाधन के प्रकार। संसाधन के प्रकार यानी टाइप ऑफ रिसोर्सेज। पहला होता है प्राकृतिक संसाधन और दूसरा होता है मानव निर्मित संसाधन। तो चलिए अब समझते हैं प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं। प्राकृतिक संसाधन जिसे इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल रिसोर्सेज। मैंने लिखा है कि मनुष्य के काम में आने वाले वैसे वस्तुएं जिसको किसी ने नहीं बनाया प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। जैसे में देखिए सूर्य का प्रकाश हो गया, वन हो गया, जल हो गया, मिट्टी हो गया, हवा हो गया, खनिज हो गया, ईंधन हो गया, गैस हो गया, ये सभी के सभी क्या हो गए? प्राकृतिक संसाधन। तो ये चीज़ भी आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अब हम समझ लेते हैं मानव निर्मित संसाधन। अगला है मानव निर्मित संसाधन, इंग्लिश में कहेंगे मैन मेड रिसोर्सेज, कि मनुष्य के काम में आने वाले सभी वस्तुएं जिसको मानव ने खुद बनाया हो मानव निर्मित संसाधन कहलाते हैं, ओके। तो आसानी से लिखा हुआ है, घर हो गया, दरवाज़ा हो गया, मोबाइल हो गया, गाड़ी हो गया, ये सभी के सभी क्या हो गए? मानव निर्मित संसाधन। तो ये चीज़ आसानी से आप नोट कर लीजिए। I hope इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीख चुके होंगे। तो चलिए अब मिलते हैं अगले दिन किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए एंड जुड़े रहिए।